नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 13 अगस्त 2024 की हिमाचल प्रदेश की शाम 5 बजे की टॉप 10 ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम 5 बजे की टॉप 10 ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। निगुलसरी में हाईवे पर फिर भूस्खलन, राज्य में 213 सड़कें बाधित, 5 जिलों में बाढ़ का अलर्ट। हिमाचल प्रदेश के कई भागों में बारिश का कहर लगातार जारी है। जगह जगह भूस्खलन से राज्य में एक नेशनल हाईवे सहित 214 सड़कें यातायात के लिए बाधित हैं। मंगलवार सुबह 10 बजे तक राज्य में 218 बिजली ट्रांसफार्मर प्रभावित हुए थे। इसके साथ ही 131 जल आपूर्ति योजनाएं भी ठप हैं। शिमला, मंडी, कुल्लू व सिरमौर जिले में सबसे अधिक सड़कें प्रभावित हैं। कई इलाकों में बिजली पानी की आपूर्ति ठप होने से लोगों में दुश्वारियां, लोगों की दुश्वारियां बढ़ गई हैं। जेजो खड्ड हादसा, बिभोर साहिब में एक साथ जली 8 चिताएं, हर आंख हुई नम। जेजो खड्ड हादसे के शिकार ऊना विधानसभा क्षेत्र के देहला और बटोली के 8 लोगों की चिताएं मंगलवार को पंजाब के बिभोर साहिब में एक साथ जलाई गई। तस्वीरें आप देख सकते हैं, हर आंख नम हुई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं। 6 दिन से लापता युवती का शव ब्यास नदी में मिला, 2 युवक गिरफ्तार। कुल्लू मनाली बामतट मार्ग पर स्थित खकनाल से लापता युवती का 6 दिन बाद शव जो है 15 मील में ब्यास नदी में बरामद हुआ है। युवती का शव ब्यास नदी में फेंकने के आरोप में पुलिस ने 2 युवकों को गिरफ्तार किया है। पुलिस मामले की गहनता से जांच कर रही है। युवती की मृत्यु के कारण का पता नहीं चल पाया। पोस्टमार्टम और फोरेंसिक रिपोर्ट के बाद ही मौत के कारणों का पता चल सकेगा। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए नेरचौक मेडिकल कॉलेज भेज दिया है। बलिदान हुए परिव-, प्रवीण शर्मा को अंतिम विदाई देने दादी मां नंगे पांव पहुंची शमशान घाट। प्रवीण के चचेरे भाइयों हर्षवर्धन व अर्जुन ने मुखाग्नि दी। लोगों ने शहीद प्रवीण शर्मा अमर रहे के नारे लगाए। लाडले को अंतिम विदाई देने माता रेखा शर्मा और दादी चंपा नंगे पांव शमशान घाट पहुंची। तस्वीरें आप देख सकते हैं। ट्रक की चपेट में आई स्कूटी सवार महिला, दर्दनाक मौत, शरीर के हुए 3 टुकड़े। जिला हमीरपुर में ब्यास पुल नदौन पर एक स्कूटी सवार महिला ट्रक की चपेट में आ गई। हादसे में महिला की मौत हो गई। हादसा काफी दर्दनाक था। महिला के शरीर के 3 टुकड़े हो गए, जबकि उसकी एक टांग पिछले टायर के पीछे नीचे आकर बुरी तरह फंस गई थी। दिल्ली में निर्माणाधीन फोर लेन टनल के मुहाने पर भारी भूस्खलन। शकराल दिल्ली फोर लेन की चलोठी के पास निर्माणाधीन टनल के मुहाने पर भारी भूस्खलन हुआ है। बड़ी मात्रा में मलबा टनल के मुहाने पर गिर गया। इससे टनल का मुहाना, मुहाना जो है भरभरा कर गिर गया। शिमला पीएम श्री विद्यालय की 2 छात्राएं नई दिल्ली के स्वतंत्रता दिवस समारोह में होंगी शामिल। तस्वीरें आप देख सकते हैं।
हिमाचल में सबसे बड़ा बैंक घोटाला उड़ गए होश। हिमाचल में एक बैंक में करोड़ों रुपए का घोटाला सामने आया है। सिरमौर के नोहराधार में कोऑपरेटिव बैंक में करोड़ों रुपए का गबन हुआ। बैंक के कर्मचारी ने ही इस जालसाजी को अंजाम दिया है। हिमाचल में एचआईवी के पाँच हज़ार सात सौ चौंसठ मरीज हैं, जिनमें से पंद्रह सौ बासठ अकेले कांगड़ा में है राज्य निकाय। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।